नमस्कार सावे जनालाई आजा मा बैचलर इन सिविल इंजिनेरिंग को एपलाइड मेकानिक्स डाइनेमेक्स को यो इम्पोटेंट देरिवेशन लिए उपस्तित इम्पोटेंट थ्योरी क्वेशन लिए उपस्तित वाए गोशो यो क्वेशन आमरो 2022, 2017 रा 2019 मा स्वदे को स्वदे के हुन्छा जाहिले बनी रा किनमने इसको एपलिकेशन धेरे शा यो निमेरिकल मा इसको फॉर्मला चाहिए धेरे यूज भई रहा हुन्छा है ना तेवर यो चाहिए सोधी आल्छा एक्जाम मा हम्रो क्ये बने को चाहिए डिसका साउं डीलम बड प्रिंस्पल फ आमरो की होंछा दा इक्वाल उन्छा जे बने सा डीलम बस्प्रिंसिपल स्टेट्स दाट दा एक्स्टर्नल फोर्स आक्टिंग उन्द रिजीड बोडी आर एक्चुली इकुवेलें टु दा एक्टिव फोर्स अब दा बैरियाज पार्टिकल फॉर्मिंग दा बोडी आना यह काशलें इक्सटर्नल फोर्स लगाया बने तेसमा सपोज यह रिजीड बोडी ओ भावने एसमा एक्स्टर्नल फोर्स डिफ्रेंल लागे सामने यह एक्स्टर्नल फोर्स को कारेन लिए एसमां के-के एफेक्ट हुने बाहुता है ना इसमा मोमें टाँ काई मोमेंट बाह उने भौह होँ चाए न यही बडी करह र हो सब्सक्रादाँ आमा के इसमा मोमेंट काई मूमेंट साथ चाहिए में कंसलों आई जोरा मैना पाल कर लिए आवे फक्रा अन संदयां लयर्च कुंधे इनडोन Фणादाए मेंट external force को कारल ने गर दा कती आम रो त्यो फोर्स त्यो बडि मां किये effect होंचा ते बने को किये effective force है ना ते external force बने को effective force होंचा ते बने आशा यो DLM बार्स प्रिंसपल ले ना किये किये एजूम गरे को छा बने F1, F2, F3 external force एजूम गरे छा योटा rigid body मां है rigid body external force एजमा rigid body मां हमरो एजूम गरे को छा रिजीड body बने को आमरो किये होंचा ता कुनी बनी body को shape रा side change होदे ना मने ते शला है rigid body हमेले बन्छा एना ता S मां आमरो yax axis रा y axis drone गरे को छा रा योटा आमरो irregular body यो जुन आमरे figure एर देशो नी यो आमरो irregular figure हो रा S मां आमरो center of gravity एसको body को center मां लागे को छा G बने को center of gravity हो कोणी पनी body को center of gravity जाले पनी center में लागे छा है ना center में लागे छा और यो side और मां लागे दे ना S मां external force कुन-कुन लागे रहा चा सपोज F1 F2 F3 रा F4 आमरो external force यो rigid body मां लागे रहा को छा तो एसको कारण ले गरदा यो rigid body मां कुण-कुण किसिंगो motion उने बहा त्यो चाहिए आमरे ले त्यो बनी को क्योदा effective force होंचा ये ना तो हामे ले किया था चा बने कुनी-पनी body मां हमे ले force लागाया बने हामे ले त्यो body कीता translation motion होंचा है ना कीता rotational motion होंचा translational motion होंचा बодी सीधा बने होंचा सीधा italy MOども on किता मेरो left side देखि right side body move होंचा किता right side देखि right side देखि body एता तिरा ईता देखि तेरह मूच्छा अथल बोल यहां अध geschू, लेप देखि राइट अथल ब्ली को किया उन्चा? यह ते होंचा ओरिजन्टल और बोडिकल मोमेंट रोटेशनल मोंचा था हामरो बडी रोटेट होंचा अली घुम चा यह रोटेट होंचा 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 रोटेट अहां baptized एक्सिसमा होंच्छा में आप देखिखी राइट इध कि राइख देनले सबक्वा यसे offset । यह पोल्डी कात एक्सिस्ट मा हमें आप जेडляेस्ट मां रोटेट सोत ओली क्या अब देखी डाउन हाइना माथी देखी तहलं मोब बहयो अत्वा तला देखी माथी मोब भयो त्रा सीधा मोब भयो क्याओ स्ट्रेत लाइन मा मौ भनेगा है त्यो तु घुआत को ट्रांसलेसनमोस नुह नुटेशनल मौ स्थी एकस राव होगाम च्रांसलेसन मोस है रोटेशनल मोस हैउन्षener नुटन सेकेंड लव गड़ा, फोर्स बनेको, मास इन्टो एक्सेलरेशन होंचा कि उदाए ना, हुँँछा, हंडेट परसेंट हुँछा, एक्सेलरेशन ला एक्स बार एजुम करेगो, अब यहां एजम संता हो, है ना, एजुम ता जेपनी गरना पाइन शंता है ना, तो एक्सेलरेशन ला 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 एक्सेलरेश अब summation Fx बने को क्यो हो था? External force. यहाँ DLM बड लेके बने सा? External force बने को effective force को equal हो था. External force आम्यों क्यों बहा है यहाँ? आम्यों external force summation Fx बने को इसे बने क्यों बहा है? यहाँ DLM बॉल्च बने को रहाँ? summation of FY गलनो पर सा, रा Y direction को आमिले फोर्स निकाल दाएचा उने Axeation पनी के गलनो पर सा, य दिरेक्शन को फोर्स निकाल दाखेडी X direction को Axeation लेज आ मिल दाएचा पर सा, यम इन्टु A Y बार अब हम्रों यो Z axis मा योक्स रा Y axis मात्रे छांता तरह Z axis मा रोटेट उन्षांता इना rotational उदा आमेडले क्या produce हुँँछा कुणी पनी body rotate पायो यह सरी गोम में बने क्या हुँछा हम्रों turning moment हुँछा क्या हुँदा ही ना turning moment टॉर्निंग मोमेंट लाइ मिले टॉर्क बन्छाओं टॉर्क बनिको क्यों I into alpha I बनिको moment of inertia आओ moment of inertia आओ और alpha बनिको angular acceleration हो हो है ना तो ते बेर Z axis मां आमरो क्यों उन्छा दा यो चाहे Z axis मां आमरो rotational motion होंछा किनो ने याँ चाहे X रा Y axis मांते यो irregular figure छन्त Z axis मां का होंछा rotate होंछा उन्फा यो body line के गरीैसरी rotate गराया दीए यो anti-clockwise rotate गरा को दैंवर आमरो torque चाहे कह अन्फा anti-clockwise एस तो बनिको anti-clockwise वोerek वो anti-clockwise 활atar 2 चाहे E anti-clockwise rotate हुलका ईचाहे कहा होंछा था यो mass into alpha Niet's alpha-dash अल्हाब धा एंगुलर एकसेलरेशन होई यो तेचे आ मिले भूजनूग पढ़ने मोसदे accurate आप अवा ओतल त्रास्सलेशन को कुछा हमीले हिरे एलासा। क्या पेच्ट गोंस्बाँ सीधा नुसमा पढ़लों इसत इसलेशन को अजीए पीटन इसलेशन इसलेसा वो त्रास्सलेशन हम्रो ट्रांसलेशन मोसन मा कुण एक्सेलरेशन होंचा रहा मेरलाए लीनियर एक्सेलरेशन होंचा आएना ट्रांसलेशन मोसन मा लीनियर एक्सेलरेशन बनेको ए बार अथवा ए लेखना मिलियो तरह रोटेशनल मोसन मा के होंचा angular acceleration होन्छ, angular acceleration ला आलफा ले दिननोंट गर शो, ते वनेको इन्दा के सब translation motion angular acceleration zero होन्छ, किन में रोटेटे वोधे ना, rotate वोधे आलफा होनेको zero, effective force आमरो के होन्छ, mass into acceleration तो, ये हो एना, translation motion को लाए आमरो summation f वनेको mass into acceleration न्यूटन सेगिन लावबादा है ना, अब मेरो फोर्स F1, F2, F3, F4 लागयो यो रिजिट बोडी मा रा सेंटर अफ ग्राविटी जी चा बने आब कॉरक वर्स F2, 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 F2 यो आई एंटो आलफा अनी यो जीव ता अवा येसमा हम्रो तॉर्क अथवा कॉपल बनिको कुरा योड़े वे ना टॉर्क लाइने कॉपल बनिंछा तॉर्क क्यों होंचा वेना बोडी इस इस सेंट्रेडल रोडेशन ए रिदूजेज तु जीरो है ना अवा सेंट्रेडल अवा रोटेशनल मोशन मा के होंचा हम्रो रोटेशनल मोशन मा हम्रो लीनियर एक्सेलरेशन के होंचा हुदाइना किन मने बोडी जब सीधा मूब भय वने मात्रे आमरो लीनियर एक्सेलरेशन होंचा वेना बोडी आमरो रोटेड भय होंदा त्यां एंगुलर सेंक्टरीडाल मा के हुंचा लीनेर एक्सिलेशन है जीरो हुंचे ना ते बेर एफेकटीव फोर्स होने को आमार के उने बद आय इंक्तो आलफा हुंचे पॉपल टॉर क्लाइन के यह टॉर्न उने बद तर्णिंग एफेल लाइक कॉपल अथवा टॉर बनेंचा ते वेरा यहां चाहें हमेले एती बुझनू पढ़ने हुँँँँछा यो फोर्स लागदा खेरी यो एसको एफेक्ट के हुने बहुता एफेक्ट आमरो फोर्स डियलेमबर्स प्रिंस्पल मा आमरो ट्रांसलेशन एक्स्डनलॉ फोर्स लागए बने बिडियो चाह हान सीधा पहला मोव हुचा इन्गGGशा अथो बटी करिकलिंग मोव है रोमख मीसनमा के बहा आगैता आब एक्स्टंब फोर्स लागए का多ण में बॉटी रोटेट उन्यबार्स हाम एक्स्ट चाहें कती होटा उन्यवचा फोर्स को कारण ले गरदा एफेक्ट कती ओटा उने बढ़ दुटा योड़ा ट्रांसलेशन या शीधा बड़ी मूब योड़ा चाए बड़ी रोटेट उने बढ़ तो यह दुटा यह दुटा यहरो नू पढ़ने होंचा हस्ता साथे यो वीडियो चाहिं सक्यों अब नेस्ट वीडियो मार को टाइपको ठेओरी ले रोपस्तित उने नेचु ताव संग लाई गुडबाई टेक क्यार यो चाहिं तीन पटक्सों देशा दुटा सत्रा बाइस रा उनना इसमां सो देगो शा यो पड़नोला हस्ता सक्यों नेस्ट वीडियो मार को टाइपको ठेओरी ले रोपस्तित उने नेचु ताव संग लाई गुडबाई टेक क्यार